दोस्तों फाइनली वेदांता लिमिटेड की तरफ से ऑफिशियली 5:1 का डीमर्जर अनाउंसमेंट आ चुका है। हर एक वेदांता लिमिटेड के स्टॉक के ऊपर में आपको 5 नए स्टॉक्स मिलने वाले हैं, मतलब आपका हर एक स्टॉक यहाँ पे 6 स्टॉक्स में कन्वर्ट हो जाएगा। मैं हूं आरुष, आप देख रहे हैं FinoMedia By Aarush. आइए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों फाइनली वेदांता लिमिटेड की तरफ से ऑफिशियली अनाउंसमेंट आ चुका है कि कंपनी यहाँ पे अब डीमर्ज होके टोटल 6 लिस्टेड कंपनीज के अंदर में डीमर्ज होने जा रही है। अगर थोड़ा डिटेल में आपको समझाऊं तो बेसिकली अभी वेदांता लिमिटेड जो कंपनी लिस्टेड है उसके अंदर से 5 कंपनीज को और डीमर्ज किया जाएगा एंड 5 कंपनीज को अलग अलग नाम से स्टॉक मार्केट के ऊपर में लिस्ट किया जाएगा। तो टोटल में वेदांता लिमिटेड को मिलाकर के 6 कंपनीज लिस्टेड कंपनीज बन जाएंगी वेदांता की। अगर आपको और डिटेल में बताऊं तो यहाँ पे वेदांता ने ऑफिशियली कल अनाउंस किया था कि उनका जो मेनली फोकस रहेगा वो रहेगा कि मेटल कंपनी को अलग से लिस्ट किया जाए, पावर कंपनी को अलग से लिस्ट किया जाए, एल्यूमिनियम कंपनी को अलग से लिस्ट किया जाए और ऑयल एंड गैस कंपनी को अलग से लिस्ट किया जाए, ताकि ये सब की सब पांचों कंपनीज जो है अपना पूरा पोटेंशियल, अपने पूरे जो रिटर्न्स बनते हैं वो इन्वेस्टर्स को डिलीवर कर पाए। Because अभी क्या होता था, एक भी कंपनी अगर अंडर परफॉर्म करती थी तो पूरे वेदांता लिमिटेड के स्टॉक के ऊपर में करेक्शन देखने को मिलता था। अब क्योंकि सब कंपनी सेपरेटली लिस्ट हो जाएंगी तो सब कंपनीज अपने अपने बिजनेस के हिसाब से अपने इन्वेस्टर्स को रिटर्न्स देंगी। अगर पूरी डिटेल में आपको समझाऊं तो यहाँ पे टोटल बता देता हूँ कितनी कंपनीज हैं। तो टोटल में 6 कंपनीज होंगी वेदांता लिमिटेड को मिलाकर के, जिसमें से पहली कंपनी रहेगी वेदांता एल्यूमिनियम, सेकंड कंपनी रहेगी Vedanta oil and gas, third company रहेगी वेदांता पावर, फोर्थ कंपनी रहेगी Vedanta steel and ferrous metals, fifth company रहेगी वेदांता बेस मेटल्स और सिक्स्थ कंपनी रहेगी वेदांता लिमिटेड। तो ये 6 की 6 कंपनीज आपको स्टॉक मार्केट पे लिस्ट होती हुई देखने को मिलेंगी। और अगर आपके पास में वेदांता लिमिटेड जो अभी करंटली लिस्टेड कंपनी है उसका एक स्टॉक होगा तो आपको इन सब की सब कंपनीज के अंदर में एक एक स्टॉक मिल जाएगा। बेसिकली आपके पास में वेदांता लिमिटेड के जितने भी स्टॉक होंगे हर एक कंपनी के अंदर उतने उतने स्टॉक्स आपको यहाँ पे मिल जाने वाले हैं, जो कि हर एक इन्वेस्टर के लिए काफी अच्छी बात है। एंड बाद में आपको जैसे भी जिस भी सेक्टर में इन्वेस्टेड रहना है उसके अंदर इन्वेस्टेड रह सकते हो। बाकी जिन भी सेक्टर से आपको एग्जिट लेना है अपने स्टॉक्स को पर्टिकुलर उस सेक्टर के स्टॉक्स को आप सेल कर सकते हो। तो कुछ इस तरीके से एंड ये वर्टिकल स्प्लिट रहने वाला है, जो कि काफी अच्छी बात है। मतलब कोई भी कंफ्यूजन नहीं है। आपके पास में वेदांता लिमिटेड के जितने भी स्टॉक्स होंगे हर एक कंपनी के अंदर में जो जो नई लिस्ट होंगी सब कंपनीज के अंदर में उतने उतने स्टॉक्स यहाँ पे आपको मिल जाने वाले हैं। ऑल ओवर देखा जाए तो काफी अच्छी बात है, हर एक कंपनी अपने बिजनेस पोटेंशियल के हिसाब से अपने इन्वेस्टर्स को रिटर्न दे पाएगी। फॉर एग्जांपल बताता हूं, अगर मान लीजिए वेदांता एल्यूमिनियम का बिजनेस काफी अच्छा चल रहा है तो वेदांता एल्यूमिनियम काफी अच्छे रिटर्न्स अपने इन्वेस्टर्स को दे पाएगा अब। Because पहले क्या होता था, अगर एक भी कंपनी के आप कह सकते हो बिजनेस के अंदर में कोई भी प्रॉब्लम आती थी या फिर डेट बढ़ जाता था किसी भी पर्टिकुलर कंपनी का, तो पूरे के पूरे वेदांता लिमिटेड के स्टॉक के ऊपर में ही हमें इफेक्ट आता हुआ देखने को मिलता था। तो कहीं ना कहीं अब इन्वेस्टर्स के लिए काफी अच्छी चीज हो जाएगी। पर्टिकुलरली आप जिस भी सेक्टर के अंदर में इन्वेस्ट करना चाहो वेदांता लिमिटेड के, उस सेक्टर में यहाँ पे आप इन्वेस्ट कर पाओगे, प्रॉपर उसका बिजनेस स्टडी कर पाओगे, आपको कहीं पर भी कंफ्यूजन नहीं आएगा। सिंपली आप एक ही कंपनी का बिजनेस देखेंगे, उसके अंदर में इन्वेस्ट कर देंगे एंड वो बिजनेस भी अपने पोटेंशियल के हिसाब से अच्छे खासे रिटर्न्स अपने इन्वेस्टर्स को डिलीवर कर पाएगा। तो काफी आप कह सकते हो चीजें सॉर्ट हो जाएंगी एंड कहीं ना कहीं वेदांता रिसोर्सेज लिमिटेड जो कि वेदांता लिमिटेड की पेरेंट कंपनी है उसको भी बेनिफिट मिलेगा, because हर एक कंपनी यहाँ पे अच्छा अच्छा डिविडेंड डिक्लेयर करेगी, तो डायरेक्टली या इनडायरेक्टली आप कह सकते हो वेदांता रिसोर्सेज के पास में भी फंड यहाँ पे हमें पहुंचता हुआ देखने को मिलेगा। अभी तो आने वाले टाइम में ही हमें पता लगेगा कि कौन सी वेदांता की कंपनी ज्यादा डिविडेंड देगी, because अब सब कंपनी स्प्लिट हो चुकी है तो सबके डिविडेंड वैल्यूज अलग आएंगे, साथ ही साथ में सब कंपनीज के प्रॉफिट एंड लॉस भी अलग से आएंगे। तो ऑल ओवर काफी अच्छी चीज है एंड रिटेल इन्वेस्टर्स के लिए स्पेसिफिकली काफी अच्छी न्यूज है। अब बाकी आज के वीडियो के अंदर में इतना ही रखते हैं। अब अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो वीडियो को जरूर से लाइक कर दीजिएगा, FinoMedia चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा, because ऐसी और वीडियोस मैं आप लोगों के लिए डेली बेसिस पे लेके आता रहूंगा। चलिए मिलेंगे किसी और वीडियो के अंदर।